तुल प्यूटिफुल साडी इस गंदी सी डी ग्रेट साडी में तुम्हारी खुबसूरती और ए ग्रेट सुंदर्ता अलग ही दिखाई दे रही है यही तो मैं देखने आया हूँ जोड़ो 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 ए ब्लैक डॉग तुम मेंसे अगर कोई मर्द है तो यहां कर इसे मुझसे बचा कर ले जाए नहीं तो इसका हाल बहुत बुरा कर दूगा मैं किसी का भी सर और आके नीचे हुई तो इससे गोली मार दूगा मैं अजय करके उतारते समय तुम्हें आगे फोल कर देखना होगा अजय को अजय कर दूगा मैं तेरे शरीर के कपड़े को तेरे शरीर के अलग कर दूगा मैं और तुझे नंगा करके इन लोगे के शामने चाहँगा चोड़ दो उसे अजय करो चोड़ दो किसले आप लोग डर रहे हो यह डर ही इसकी ताकत है यह पागल कुट्टा है बद्दुग में गोली के होने तक यह मैं बारता रहेगा उसके बाद हमारे हाथ तो कुट्टे की मौत बारा जाएगा क्या तू अंग्रेशों से ठकर लेगी है बोल दिको नहीं वह किस साथ आधा ना मिलाओगे तो बनता है वन दमे की मात्रा लगाओगे तो बनता है दे में में आ की मात्रा लगाओगे तो बनता है मां दा में दा की मात्रा लगाओगे तो बनता है दा रा में आ की मात्रा लगाओगे तो बनता है राम बंदे मुद्द्द्द्द्द् जनक आप हुआ मेन एग झावाया हुआ उर शभया हुआ हुआ मैंपस को leven हुआ fais Кज다 टे जैं? उर लोन में को सीना हुआ अहां केतो के हर्यानी पक्यू हुई फसल कितनी अच्छी लग रही है नीचे देखिए बाप रहने दो पिए नीचे देखने से मेरा बीपी बढ़ने लगता है अरे बीपी तो कुछ भी नहीं शूगर पाइस गय सभी रोग है मेरे भाई इतनी सारे रोग होने पर आपको हेल् मिनिस्टर बनाया गया था मुझे क्या हुआ भाई पाइले यह आवाज कैसी है अधिये टेक्टिये प्रव्रम है सर अधाइम हो रहा है जल्दी करो अच्छे जल्दी ठीक करता हूं सर अधाँ कि इतना बड़ा जन्सबू एक्दम से लैंड हुए है हेल्थ मिनिस्टर मिस्टर शेकर कपूर इसी भी चैनल में फ्लैश नियु जा गई होगी जनता दोड़ी हुए रही है कमाल है इस जनता का भी जवाब नहीं मेरे भाई कब हेल्थ मिनिस्टर से सीम की कुर्सी पर यह सब इतनी तेजी से पहां जा रही है चोटे मालिक के लिए चोटे मालिक वह मैंडल के धक्ष है क्या मंतरी है क्या नई मदर व्याबू बाब़ा जनम दिन है और हमारे लिए तयवार है आवाह बस्ता जो सकतवी क्या है जीव दीव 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 देवा देवा देवर देवा देवा देवर ये कोई है अवतार सत्टुरुशाय वित्महे सबकी सरे ए गुणा सत्य संथाय वित्महे जब-जब धर्टिप थुल्म और अत्याचार बढ़ा तब-दब मानव रूप में देव ने अव्तार लिया देवा दि देवा देवा दि देवा बंदर नम देवय दर्थ अधर्थिक देवा याइक देवा वंदरंश। ये को यैं अतार सबके सुने ये दुआ सत्य संभाय वित्महे वित्म долларов महत्तर जिल कारा वी तुम्हें आपकर को मातनेम्ना आपकले perfect ह bên करावब नुघे कर prisoners दो कुछ को कींन है जी नत ही किस्ते सब्सेख . कुछ witnessed all the mushroomy to be pond we are thearrangenено बेट सहर में को तू ही मिटाए दुश्मन को शांती दूत बनके, तू ही मिटाए बापी को युतवीर बनके सच के रस्ते चल सजा तू है फरिष्टा या खुदा, मौत से भी तू लड़ता कर्म हंमे शही तू करता सब के दिलों पे राज पेरा देवा देवा दी देवा देवा घरतिक देवा वंदनम वंधनम देवा है देवा बंदनव बंदनव ये कोई है अवताव सत्क उर्शाय विद्महे सत्के सने ये भुका सत्के सन्भाय विद्महे को खग nenाझन रही विद्महे से लेंकि आरपेग को इoking अवतादिर अविद्महे किसा अविद्महे सत्के सत्क उर्वम!! तुम ने दिया जो पिम मुझे ना बोलू मैं कभी कमजोरों को देना सहारा ना छोड़ू मैं कभी रूठो मुझे से आपना मेरी है ये प्रार्थना है जब तक ये जीवन मेरा फर्ज निभाऊंगा अपना जो देखा आपकी आपने पुरा करूंगा वो सपना सज ही कहूंगा सज ही सुनूंगा वादा ये कोई है अपकार ये सब किसुने है रगकार देवा剥़तिक देवा मंदनंबंद ...नानेू देवा तर्टिक देवा-GAजय अपकार यह भीड़ वाली जन्ता कहां से आई है, यह कोई मामूली आदमी नहीं है, लाखों लोगों का सपोर्ट है इसको, इसे अपने पार्टी में शामिन कर लीजिए, मेरा पता साब करने के लिए, बुबन कर इसको यहीं रहना चाहिए, अगर हैदराबाद आया तो मुझे प्रॉब्लम हो जाएगी कहां बर जाने आपको? होटल जाना है कितना हुआ? 150, सर यह 500 रख लो थैंक्यू, सर होटल का बोलकर शम्शान में जा रहा है दूस जगह पहुचने के लिए तीस कदम यह चला फिर यहां से वीस कदम उत्तर में जाना है यही वो जगह है जिसकी मुझे धलाश थी है है डीक्षी ड्राइवर ने बताया ना उसके आउकास से जयादा देने पर भी उसके पेट में बाद पच्ची नहीं पुलिस और राइवर लगता है एक हो गए हैं बड़ी जल्दी समझ गए मुझे तुरंट पैसे चाहिए तू जो मेरे सामने ख़ड़ा है और वो जो मुझे नहीं दिखाई दे रहे हैं पांच लोग जो समाधी के पीछे चुपे हुए हैं सब के सब तुरंट यहां से चले जाओ बहुत अच्छा मज़ा कर लेते हो मगर ये तो बताओ ये लाठी किसली है बुड़ा है ना इस उम्र में इसको लाठी की जरूत पड़ती है इसकी भी जरूत नहीं होने देंगे कैसा लगा बचो मेरी बुढ़ी लाठी का पावर हाण टोटल जटका तेरे लिए वो अल्टरनेट्य उसके लिए वो अल्टरनेट्य मेरे लिए नो अल्टरनेट्य वान अनली स्रोपनी, मेरी बास सुनो, तुम दो मेरे तो पैसा ले लेंगे değiş्स जान से माल आद पैसा ले ले लेंगे जान से माला कर पैसा ले लेंगे आर स्री राम। समेंक्टर आ पोलिस यह आखितर कराटे का चेंपियन इसको मारने के लिए डस लोग चाहिए एक आदमी के बस की बात नहीं, मुझे मत आरो, मैं तुमारे प्यार परता हूँ, मुझे मत आरो रात में तुमारी कार्ड है, कितने लोग आये था एक ही आदमी था साय, बहुत बूरा था वो औरे मुझे मत आरीए, फिर बाकी लोगों का क्या हुआ सर, यहाँ पिये सिगार मिला है अजित काशी, यहाँ पर बुछ दिखा हुआ है देखो, धापड, धापड जलत आदमियों की जान लेने वाला, अच्छे आदमियों की जान बचाने वाला तु कोई भी हो, पर तु हमारे सी बिया इसे नहीं बस सकता यह, इतने सीरिस हो क्या, चलो प्रस ट्रेन नहीं चलते हैं मधुलाता, अभी एक आदमी ट्रेन में चड़ा है, उससे देखा तो वो एक्दम हटा-खटा नौजवान नजर आ रहा है सुन, तो रॉपमेंटर डारेक्टर बनना चाहते है न, और आदमी उसे इस तरह रहा है आगे क्या होगा वो मुझे पता है क्या होगा यह क्या बतमीजी है, उठो, देख्या रही हो, बुदर कुमा जी खड़ी हुए दिखाई नहीं दे रहा है क्या देखने में तो educated लग रही हो, cooperate नहीं कर सकती क्या, यह उठेगी आप बैच चाहिए वो दिखने में कैसा है एक्टम पके हुए लाल टमाटर जैसा है टुडेंचल, निशा, वो कुछ करे, उससे पहले अगले स्टेशन में तो उतर जाना इतनी भीड में वो क्या करेगा कुछ भी कर सकता है, लड़के बहुत फास्ट होते क्या वो फास्ट है? मतलब एक्षिन यार एक्षिन? कुछ करेगा ना तब तुझे पता चले बाप रे, टाइम बेस किये पे नहीं, ये तो चालो हो गया क्या हुआ, हाथ लगाया ना? हाँ कहा पर? कमर पर कंट्रोल, कंट्रोल, उटी तेर में और भी कुछ कर देगा सच में करेगा क्या? घड़ी रेकी तो चुप चुप देखती जा अरे वो बात नहीं है पगली वो बहुर स्टाइल मार रहा है ना? हाँ वो सब उसकी एक्टिंग है येलो बेहन, अच्छे से दबाती रहना वो बात नहीं है, कंट्रोल, नीशा कंट्रोल यहां क्या मजा करते हैं? तुमने इसे यहादा एक्ट्पेक्ट किया था क्या? यह धक्का कैसे लगा? कंट्रोल, कंट्रोल हाँ वही तो कंट्रोल नहीं हो रहा है तुम्हारे दिये का इशारे का कौन मजा नहीं लेना चाहेगा? ये तो मेरा फर्स्स टाइम है, निकिन इसे कहा मालू, मनुष्य का दिमाग हमेशा बाड क्वालिटी जान बच गई, अरे बापरे, अगर मैं उसे लिफ देती, तो लगना मेरे लाइफ में ही खुष जाता, क्या बात है, आप सब्जी पेचने का एराता है कि तुम्ही रख ल जीजी, ये लड़की कौन है, इतने modern dress में, इलकुल महलक्षमी जैसी लग रही है, इंसान को बुरा नहीं बनना चाहिए, उसे हमेशा बुराई से दूर रहना चाहिए, लड़की खुबसरत होने के साथ-साथ पढ़ाई में भी तेज है, डिसाइड कर लिया है, जल्दी से तुमारे छोटे चाचा की शादी करने का समय आ गया है, चाहे कुछ भी हो जाए, दोनों को एक साथ मिलाना होगा कौन है आप लोग, मैं नीशा हूँ, डॉक्यमेंटरी डिरेक्टर हूँ, मैं एक कैमरामेन हूँ, मेरा नाम है बदू आमपट, अज ये मैं होने बारा कैमरामेन हूँ, असिस्टेंदी भी तो बोलते तो अच्छा लगता क्या है आप लोग किस काम से यहां आये हो, सत्या जी यहां आर्श पास के गाउं को modern village बनाने का विचार कर रहे हैं, उनके उपर हम एक documentary film बनाने आये हैं, very good, आप सत्या बेटा कि दादी हूँ, मैं अंदर आये, अंदर आये, सत्या बेटा मैडम को दीदी करकर क्यों बुला रहे हैं, दीदी कहके मुझे बुला रहे थे आपको, अब मुझे चक्कर आ रहे हैं यह लड़की तुझे देखके बेहोशकी हो गई, तो इससे पहले गई मिला है क्या? बताय था ना ट्रेन में ओ, वो यह लड़की है, मतलब misunderstanding हो गई है क्या हुआ बिटी, बेहोश हो गई है अब खड़ी हो गई है खड़ी होगर घूर क्या रही हो, दीदी पूछ रही है न, जवाब दो यह अच्छा आदमी नहीं है, यह बहुत फास्ट है पास्वोट टिफिन सेंटर पास्फोर। टिफिन सेंटर शुनो बेटी, मेरा बेटा ऐसा नहीं है गाऊ वाले सब भगवान की तरह मानते हैं इसे तुमने जैसे टरेन में बिदेखा वो यह नहीं है झांग दीदी, असली बात क्या बताओ बिल्कुल इसकी तरह दिखने वाना इसका जुड़ा भही रावन है कौनसी नहीं कहानी है? अब भाहिया, ये सब क्या हो रहा है? नया नातक है, इस तरह का नातक मैंने फिल्मों में बहुत देखा है दीदी, ये क्या क्या रही है आप? क्यों नहीं है क्या मोखलो अब आपका भी-पी बढ़ जाएगा मैं आपकी बात को कंशी है अभी तुमना कर रहा तक क्यों मना करूँ गा तुमने कहा वो करेक्ट है लेकिन रस लोगों के सामने अपने बेटे की बेज़द की ही ये तारीफ के लाइक है तो वो बुराई के लाइक है, बहुत अच्छा है तो बहुत बुरा है, ये राम है तो बुरावन है दीदी ये मेरा दूसरा बेटा गुंगा है ये गुंगा है और दीदी बोल रहा है इसे दो ही बात आती है, एक बेबी और दूसरा बेबे, बोलो बेटा बेबे, चुपकर, क्या हो रहा है दीदी यहापर यह एक और बेटा है, बीना मतलब के पीछ में आकर क्या हो रहा है बेबी पूछ रहा है इसे सिफ only video, no audio क्या बोल रहा है तुम बहरे हो, तुम्हें पता ही नहीं था देखा बेटी, एक बेटा गुंगा है दूसरा बेटा बहरा है और वो पूरा खराब है जो भी बोला पर करेंट बोला है रह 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 हो सकता है मुझे कोई कलफ रामी होई होगी sorry sir, you are so great sir it's all right पहुची है उसे यहां बुलाईए और उसे sorry बुलवाईए वो है ही नहीं तुसे कहां से कहा था कि वो है इसके रहते वो कहां से यहां आएगा क्या कहा जी वही बात इसे देखकर वो डरता है इसके घर में रहते समय वो यहां आता ही नहीं है वो सब मुझे पता नहीं, उससे यहां आ रहा ही होगा यह प्रब्लम तुम्हारे वज़े से आई है दीदी, अब क्या करें? रावन को प्रोग्रम बताना ही होगा यह क्या? इससे देखकर मेरे बॉड़ी के अंदर हलचल क्यों हो रही है? फिर यह रावन नहीं है रावन है, तेरी दो पक्ड़ा गया, नहीं छोड़ूगी पक्ड़ा गया, पक्ड़ा गया, नहीं छोड़ूगी बेबी, बधो खार, विक्की, रावन पक्ड़ा गया इस निशा के हाथों से कोई भी बचके नहीं जा सकता हमारी मैडम ने पुलाया है पहले उसने मुझे यहां पीसे साथे है इसकी मुझे मुझे काम है हाँ पासफोर्ट करने जाना है और लिए बिना उस दिर भी तुमने मेरे साथ ऐसे ही किया था ना पहले उसका जवाब दे कर जाओ क्या करना है उस दिन तुमने मेरे साथ जो हरकत की थी ना उसके लिए पहले सौरी बोलू दीदी मा, सौरी बोलेगा क्या है मेरा बेटा दुसरों से सौरी बुलवा सकता है लेगे सौरी बोलने वाला टैप का बिल्कुल नहीं है, सब्ज़े इज़त से सौरी बोलो नहीं तो मैं तुम्हारे साथ ऐसा कुछ करूँगी जिसका तुम अंदाजा भी नहीं लगा पाऊ कोई फाइदा नहीं इससे अगर छुटका रहा पाना है, तो दीदी ने जैसा कहा था रामण बनना ही पड़ेगा रट तेरी लोकल जैसे उचल क्या रही है तू, मक्षन मकमल की तरह देखने वाली तू यह क्या करो क्या करो मैंने कहा कहा पर हाथ लगाया वहीं पर हाथ रखो याद है उस दिन जहां पर रखा था तुम्हारी कमर में कोई छूने जैसी बात है भी हां क्या कहा याद करो यह बात है कमर में मैंने लेफ्ट साइड में टच किया था या फिर राइट साइड में चे, तुम्हारी कमर को देखकर बैड opinion आ रहे है, पकड़ने पर पता ही नहीं चल रहा है, कमर पतली हो गई है, हाँ, कमर पकड़ने के बाद मैंने क्या किया था, हलके हलके से हाथ को आगे बढ़ा रहे, इतनी बड़ी हो कर यह से बोलती है, आपको शर्मली आती, ऐसे कमर पक काटकर धीरेने हाथ लगाया होगा, ऐसे किया था ने लिए चाहां था और कुछ नहीं? चिपकिय कली लगा था, एक क्यिस किया था किस सब हे राम भरे राम नहीं है राम का चोटा भाई रावान है यह राम का भाई लक्समर था सर प्लीज छोड़ दो गलती होगे जो तुमसे दुश्मने ली सॉरी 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 तुमें 24 गंटे की मौला देता हूँ अरजेंट अपनी दुकान उठाकर यहाँ से चलती बनो तु जवान लड़की को धमका रहा है बात मत करो तुम जैसा बोलोगी वैसा करने वाला मैं कोई राम नहीं हूँ राम अनू हूँ मैं राम के नहीं होने पर तू आया है अगर इस बजल कर राम अभी आ जाएगा अब बस रहे है मधुलता उस रावन की वज़े से मेरी जिंदे की खत्रे में नजर आ रही है अब के के उसने नजाएं सही जुदाएं प्यार कर जारे हममी अमी हुआ च मी आ या हुआ हुआ यह यह हुआ क्पाग से हुआ हुआ दिवाना दिवाना रूप तेरा मस्ताना आगे है कातिलाना होट है पैमाना तू है पटाखा दिल तीरा दीवाना बादी है आशिकाना तीरा तू जाने जाना तू है धमाता गोरा ये गोरा बदन है तेना शोला बोलोना बोलोना बात देल की बोलोना तेरे ये गाल गुलाबी तेरी ये चाल शराबी जो देखे हो जाए दिवाना रूप तेरा मस्ताना आगे है कातिलाना ओट है पैमाना तू है पटाखा कर दो कर दो कर दो बफ्रेड कर दो जा बात बार को दो बार बख्यास कर दो सबस्या है रहती है पेचैनी इस दिर अप में तेरे चैन मुझे न बाहों में मिले पीवान अन्जानी हुआ है इश्क तुझसे मेरा तो दिल पे अपनी बस न चले खोना ना खोना ये समापल लगो ना जाना दिल से मेर न जाना मसत है ये जवानी शाम है ये सुहानी करे प्यार हम बेपना यह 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 रूप तेरा मस्ताना आके है मैं खाना I don't give a damn to what you can, so beat it man रूप तेरा मस्ताना आके है मैं खाना I don't give a damn to what you can, so beat it man You might think that you can haunt me down You might think that you can haunt me down दीवाने मस्ताने हम तो है बर्बाने बर्बदददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददद करली मैंने आशी की, करली धुट्सी बंदगी वुई मैं टोफना है तुल तेरा दीवाना है पातीय आशी काना घेरा तूजाने जाना है दहाता रूप तेरा मस्ताना, आके है कातिलाना, उन्ट है पैमाना, तु है पताखा इंटर्व्यू शुरू करो, हेई, सब लोग आगे क्या है? अभी नौकर नहीं आएं सर, अब इंटर्व्यू लेने आएं दरवालों का, उनके नौकरों का नहीं गुद मॉनिंग सर, हर आदमी अपनी जिंदीकी सर्टल करने के बारे में ही सोचता है, क्या आप भी यही चाहते हैं? आप गाउं की अच्छाई के लिए काम कर रहे हैं, उसका उपदेश? एक दिन में 24 घंटे होते हैं, 23 घंटे अपने बारे में सोचकर सिर्फ एक घंटे गाउं के बारे में सोचना चाहिए, यह दीदी का कहना है, मैं उन्हीं की आग्या का पालन कर रहा हूं आपका सही मार्क? मुझे जो अच्छा लगता है करता हूं, जो जनता को अच्छा लगता है वही करता हूं, अकेले ही? मैं लाखों में एक हूं, लाखों इंसानों में मैं एक हूं, आपका लक्ष? जनता की सेवा करना, बॉर्डर पर इंडियन आर्मी, यहाँ पर ये सत्य नारायन स्वामी बहन नीबू लाया हूँ, ताजे ताजे नीबू है अचार मनाने के लिए मालकिन जी बाहर गई है, स्कूल में कुछ फंक्शन है बे मातरम हमें रक्षा करनी होगी धर्म की रक्षा करो दीदी यह सब क्या है अब तक तो बिल्कुल सही थी तुम्हे कुछ नहीं होगा दीदी दीदी को कुछ निवा दीदी के लिए भी मैं हूँ दीदी के लिए मैं हूँ बाया दीदी के लिए मैं हूँ बहुते वाधारे बोलेचे मोड़ूजी सामळो तमारी दीक्रा तमारी बहुनी दर्रोज परशान करियो, आखर मारिश नाख्यों जो थायो मर्डर नाती, नाच्रल डेच, एव पोस्ट मार्डर मा लखू पड़े तो एक करोर पचास लाग, अपू बढ़े तमारी बात मने मंजूर थे, चला, गुजराती गुजराती भाई-बई, रमज्ड़ी नहीं, यह दिमराथी जमेल मल्याना मुधिया भंगादी, पंजाबिक किसी भी वाशा में बात करने से, पर मुझे समझ में आजाएगा वो डॉक्टर एक इंसान की अत्याग को साधरन मौत में बदल रहा है, छोड़ देंगे तो बहुत लोगों की चांद चली जाएगी, उसे जिन्दा नहीं ही रहना चाहिए, मरना होगा, मुझे बच्छन दो, मरना होगा, मुझे बच्छन दो क्याश मिल गया क्या, नर्स सारी बाते हो चुकी सर, इसे हैंडोवर करने लिए इसके घरवालों को बुलवाली है, तो मैं बोलता हूं से टाइप कर लो, डाइलेशन प्रोब्लम, डाइलेशन कम्रीट नहीं होने के कारण बच्छांदर ही मर गया है, मा भी इससी कारण के वज लो, आकर साइन करता हूं, डॉक्टर साहब, रिपोर्ट, ये लो, खर्चे के लिए रख लो, आत्मी नहीं सुदर सकता, रिपोर्ट में कहीं गल्ती तो नहीं हो गई है, एक बार पढ़कर देख लीजे, क्या है सब, क्या टाइप किया है, आवरत के बारे में टाइप करें अगरे में टाइप कर दो, हमारे टाइपीस का है, तबियत सही नहीं थी, हॉस्पिटल छोड़कर आया हूं, पिर तुम को हूं, डॉक्टर हूं, तुम मरे हुए लोगों का पोस्टमाटम करता है, और मैं वो डॉक्टर हूं, जो तुमारे जैसे जिन्दा लोगों का पोस् मामन है, मेरे पेट पर गहरी चोट लगने के कारण मेरा खोन बाहर निकला है, बोलो भाई, आपने दर्वाजा खोलने के बाद क्या देगा, स्पाइनल कॉट के उपर भारी वजन गिरने से करदन के हटी तूट गई, और कुछ भी नहीं है, तुम यहां पर रखवाली करने के लावा, कहा गया था, आइरन रॉट के कारण कंदे के नीचे गहरी चोट लगने के कारण हट्डिया पूरी तर से तूट गई है, तो क्यों मार रहा है, अब बुटे भागा को नहीं हो गया, उठा हो गया, पागल बन भी ज्यादा है, भागल होने के बाद भी वले वले इंसानों का भागल पन ठीक करता हूं, जान से मार का मरा है या नहीं टाल कर देखता हूं, तुम भागल नहीं हो, जवान इंसान हो, हाँ, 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 कुछते हैं कमान टेल में जवान लोगों की तरह सोच कर मारूं या फिर बोड़े लोगों की तरह काम करके सोचू एए कौन हो तुम पेटा पहले पुछा जाने वाला क्वेस्चन लास्ट मैं पूछ रहा है लास्ट मैं बता रहा हूं इसलिए मुझे बताने में शर्म आ रही कुल यार उसे पकड़ने के लिए भी बहुत टाइम है अच्छी पार्टी सेट किया है चलो चलते सत्या मुझे बहरा और भाईये को गूंगा रहने में मुझे बड़ा आजीब सा लग रहा है धबल रोल एक्ट करने में मुझे अजीब लग रहा है इन सब का करण दीदी न कि इतनी जल राम को मारना चाहता है ओए राम तु घर पे रहेगा तभी आने के लिए बोला था ना आ गया मैं कब से वेट कर रहा हूं कि तु कब घर वापस आएगा क्या करेगा बोल मारेगा काटेगा आज या तो तू बचेगा या मैं बचूंगा शूरू से तो एक ही है अरे राम किसी लड़की के कहने पर अपने भाई को स्वारी बोलने के लिए मुझसे जगणा करोगे अरे रे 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 इतने दिनो बाद हाथ आयो तुमने तो हमारी ना कटवा कर रख दी एक और तेरी बुराई कर रही है जा तुरंत घर छोड़कर चला जा मैं क्यों जाने इस घर में तुमारा जितना हाग है उतना ही हाग मेरा भी है इस घर पर भूबंकर इस घर में अगर रहना है तो उस लड़की को स्वारी बोलना पड़ेगा स्वारी तो नहीं आई लब यू कहो तो जरूर बहुत है कि अंदर जाने से क्या होगा पता चल जाएगा कि दोनों आदमी एक ही है तो यह गुल्दस्ता तुमारे सिर पर मार दूंगा अधार यहां से जख्के मार कर निकाल दूंग पहले मेरा भाई कितना अच्छा था आप कैसा हो गया है यह सब तुमारे वज़े से हुआ है शक्राइनाश उसका कभी शाधी नहीं होगी शाधी से पहले ही उसको यह यह हो जाएगा तुमारा यह मुझे कैसे बतार चलेगा म मैं भी जो तुम्हारे साथ खड़ा हूँ मरने के लिए मना कर दो बेबे यह क्या कह रहे है भाई महरू मत ऐसा कह रहा है अब चुप दीदी दीदी बोल रहा है यह तुमको सब सुने जिता है अज पूछने पर ही बहरा हो जाता है इस दॉस्त चला जा जाता हूं आज से त जा रहा हूं बहुत अच्छा सपोर्ट चल रहा है कवरिंग क्या होता है इसी रास्ते से दोनों को आना चाहिए था ना वहां से क्यों एक रावन जा रहा है इतना अक्मान सहय कर भी कैसे आए गा सर अब जल्दी जल्दी में ट्रेस लिए भूल गए हैं ड्रेस कौन से टेस जबं की भी तो यहीं ट्रेस थी अब उसके ब्रूमाल था मेरे हांवाल नहीं सर उस से जादा तो नहीं मारा और क्या करता मैं सब आपके लिए क्या नहीं होगा आपको उसने वृदिन होड़ाय उसकी तरफ से मैं माफी माणता हूँ मेरी गलती की, तुम सारी कमपल होगे? नो, नेवर तुमारा भाई रावन धर में एक रावन है तो ये दूसरा रावन कहां से आ गया? फिल्टर काफी, फिल्टर काफी ये दीदी मा कहां गाइब हो गई है, ये पड़ता किसी हो? तु दोबार यहां क्यों आया है? मैंने कहा था न, दोबार अपना चेरा मत देखाना इसलिए तो चेरा ढ़क कर आया हूँ भया अभी तुम्हारी अंदर आकर खबर लेता हूँ मैं कौन हो तुम? तुम हो? मैं हूँ भया रावन कैसा है सर, दीदी की तरह देख रहा है? दीदी की तरह दिख रहा है? भही दीदी जैसा ही है आप दोनों को एक साथ देखकर मैं उनसे आशिरवात देलना चाहता हूँ सर मैं भी दीदी, रावन को देखना चाहते है वो आने देख दिखा देंगे उसे जो भी रावन को देखना चाहता है वो यहाँ आजाए जल्दी ओके पहले में अज़े रावन के दर्शन हो गई अच्छी तरह से नमारा आना चाहोगे क्या है मैं आ रहा हूँ Ravan जी रावन बहुत पावरफुल है और को देखना चाहता है क्या आप मैं भी रावन को देखना चाहती हूँ मैं उसने आपको भी परमाराथ था उसका घुषा मैं भी देखना चाहती हूँ अगे लीजये वे रावन रावन, रावन, फिर दिदी, दिख, तुम, रावन, मैं रावन हूँ, राम हूँ, नाटक मत करो, मुझे यकीन है, तुम ही रावन हो, इतना सब नाटक करके, तुमने मुझे यकीन दिला दिया है, रे, तु ही वो शक्स है, रे, क्या बे, सार, हीरो बनता है, इधर दिख, रे, चीज है क्या तू साला, रे, रे, बनता है, हीरो साला, रे, रे, तू जवा तो मैं ही हसी हूँ, मैं भी तुछ से कम नहीं हूँ, दिल रुबा मैं दिल नशी हूँ, मेरे यदा सजानी बचिके, तु रे, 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 चीज है क्या तू साला, रे, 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 बनता है, हीरो साला, रे, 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 तू जवा तो मैं भी हसी हूँ, मैं भी तुछ से कम नहीं हूँ, दिल रुबा मैं दिल नशी हूँ, मेरे यदा सजानी बचिके, तु रे, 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 आगते थेनक अधारे धेन्कताalgिता थेनकता आखं मेरी है नशा है कयामत मेरी एयता आशिक सब मुझे भी फिदा पर मैं हूँ तुझ भी फिदा तुझ को घमंड है खुद पे तो नाज मुझे भी अपन पे छूके मुझे तू जल जाएगा मैं हुशमा तू है परवन रे जीज है क्या तू साला रे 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 तू है हीरो साला रे रे कर दो कर दो कर दो उस निकाहों मैं खजाना कर दूंगी तुझ दीवाना माना तू ना जवाब है मेरा भी ना जवाब है मेरी जवानी के नशे को देख ले तू पी के जरा होश तुझे ना आएगा मतसा ना तू टकरा ना रे जीस है क्या तू साला रे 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 उनका है हीरो साला रे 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 रावन कहां गया उस गधे को मार कर भागा लिया आपने उसे क्यूं मारा रह तू उसे इज़ित दे रही है हाँ चद्दर में रहे कर मुझे सब कुछ समझ में आ गया है। मुझे अरजन् रावन से मिलना है, मुझे उन्हें सौरी बोलना है वह वह बात नहीं है, रावन से मुझे प्यार हो गया है उसने गलत काम किया था न अगर वो गलती नहीं करेंगे तो मारदोने का क्या फाइदा ट्रेकी बदल दिया है, चलो ठीक है कैसी भी करके मेरा प्लान काम ही कर गया निशा मैने जैसे पहले बोला था न मिटी वो दो नहीं एक ही है तीदी यहां बचाला दीदी बाप रे दीदी अरे बाप रे तुरा तुरान की गाड़ी आ गई है करने होगी कम आनाम क्या है माजी पर देखिए लेकिश वहांपर देखिए आप कैमरी के तरफ देखकर देखकर देख लोली है डॉक्तर पर देखिए जब यहांस देखकर आपको कैसा बहुत बहुता था आईए बच्या आइए यहां पर देखिए आपकी स्पार्टी के हैं प्लीज हमें बच्चे आईए तुरा तुरा उनको बचा लीजिए वह मेरे बच्चे हैं बचाना हमारा काम नहीं है भाई यह काम पुलिस का है और एम्बुलेस आ रही होगी मदद के लिए पुलिस वगेरा अभी तक यहां पर कोई भी मौजूद रही है यहां पर सबसे पहले स्पोर्ट पर हम ही आए है कैमरामैन अवीनाश के साथ विवेक चैनल फाइव कहां जा रहे हूँ अजन काम है वहीं जा रहे हूँ चल अच्छा सा मेक अप कर दे अब हेलो हां कौन बोल रहे है हां मैं बोल रहा हूँ नमस्ते अमडी साब हाँ नमस्ते उस बॉलिविड सेलिब्रेटी का इंटर्विव इंटम अच्छा होनाची जवाब ना दे पाए उस तरह की एक के बाद एक सवाल पूछकर उसे टॉर्चर कर देना उसी टॉर्चर में स्लिफ होकर एक जवाब देगी उसी को हम एक दिन में देड़ सोबा टेलिकाश कर देंगे यू सब इससे देखेंगे इससे मारी टीरपी कहां तक जाएगी समझ गे ना कमाल कर दूँ मासर मेक अप हो गया है एक बार आए ना देख लो इतना गुस्ते से बोल रहा है है क्या जान लोगे यार कि दूरे तुछ अपना चरह देखने में डर लग रहा है न कल ब्लास्ट में जो लोग खायल हुए थे उनके जीवन से खेलते हुए उनका इंटर्वी लेने में डरनी लग रहा था इंटर्वी लेने की जगे तो उने हॉस्पिटल में नहीं ले जा सकता था तो अगर क्या है रहे तरी गुंडा कर दी लोगों का जीवन बचाने की जगाए उने मार कर आते हो यह बुड़ा तुम्हें मार कर दूसरों को बचाता है अगर मैं एक गुंसा मारूंगा ना बेटा सीट पर बैठे बैठे मर जाएगा ऐसे डिफिर्ट डूस लागर और उसे पहले टलीकाश करना होगा हमारे एमडी ने ऐसे बोला था अने भाशां में गंदे गानों को डब करके मिटनाइट नाम से सुभह दिखाते हो संस्कृति को नश्ट कर रहे हो लोगों की सिंदिक्यों से खेल कर अपनी तासा इंटर्व्यू की खबर बना रहे हो तो यह मैं बरदाश्ट ने करूंगा वे बुढ़े लगता है तरह जा अभी तो एक ही मारे है सर उसी में हिलकर यहां तक आ गए हो मुँ बन कर सर अगर यही गलती आपका छोटा यह बड़ा भाई करता तो आप उसको ऐसे ही मारते क्या है अगर मेरे भाई ने की होती तो उसे क्या सदादेता मैं तुम्हें दिखाता हूँ अब आपमारे क्या करेंगेंग रेकिंग निज बन जाएगी पवित्र मीडिया का फाइदा उठाने वाला ऐसे को सब कुछ समझने वाला जिन्दगी की वैल्यू न समझने वाला उसे व्यापार बनाने वाला एमडी भरत कुमार और इस काम में उसका साथ देने वाला गुंडा सहायक रिपोर्टर विवेक आज हमारे बीच में नहीं रहे किरप्या कोई दुखी मत होना कैमरा मैं भी मैं हूं रिपोर्टर भी मैं हूं जिन्दगी से खिलने वालों की जिन्दगी छीन लेता हूं जिन्दगी को बचाने के लिए अपनी जिन्दगी तक दे सकता हूं चैनल फाइब से जवाब दीजिए सर पहले पुलिस कल छाइब देख रिपोर्टर एमडी की मौत क्या कहते हैं अप हमें अपना काम करने तेजिए कोई ख़बर होगी तक हम आपको सूचना करेंगे चाहिए जाए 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 इनका मूब बंद करने के लिए किसी अंजान आत्मी को उपकर गिलाओ, बाद में देख लेंगे वो के सर, आजी पेपार संसेशनल चैनल, चैनल पाच की न्यूज रिपोर्टर को सबग सिखाया मेरे बेटे का ही काम है, मेरे, मेरे छोटे सब्तिया का ही काम है इस परंपरा की विवास को सब कुछ मेरे बेटे के अंदर भी आ गई है हलो, टैम्स आफ इंडिया, प्रकाशन में भाकू कनेक किजिए ये शादी मैं करवाओं, अगर किसी को पता चल गया, तो मेरा मंत्री पत भी चला जाएगा रजिस्टर ही नहीं, जज ही नहीं, राज में तुम कहीं पर भी जाओगे, तो यही परिस्तिती है सब की ऐसे की बोल रहे हैं उंकल? इस मुश्किल में तुम्हारा साथ देने वाला जिर्फ एकी इनसान है, नहीं, सिर्फ एकी भगवान है तुम अपने प्यार की सच्चाही, मन खोल कर उन्हें बताना, फिर प्राबलम तुम्हारा नहीं, प्राबलम उसका रहेगा गाउं यहां से कुछ दूरी पर है, नाम वीर बेंकर सत्तनारान स्वामी है सत्या जी, हम दुनों अपस भी प्यार करते हैं, सत्या जी, देख रहा है शादी भी करना चाहते हैं, सर तो कोई अच्छा सा मुगर तुने का वला लो वो ऐसा है की तुमारे घरवाले राजी नहीं है मोना मिडल क्लास फैमिली से हैं, सत्या जी मैं पिताजी के खिलाफ शादी कर रहा हूँ, इसले हमें मारने के लिए गुंडे भेज दी हैं, सत्या जी हम दोनों शादी करके अपने प्यार को जीताना चाहते है प्यार में हम जान भी दे सकते हैं, सर तुम्हारे पीछे मैं खड़ाओ, वेद मंत्रों के साथ तुम्हारी शादी मैं ही करवाऊँगा क्या उसके साथ दुबाद गर रहा है क्या हूँ, क्या हूँ, क्या हूँ, क्या हूँ, बोलना हावाज बंद हो गई है यह सत्यनाराण का राम राज्य है, कोई भी सामने आया, तो उसके हाथ पर थोड़कर वापस घर बेजवा दूगा उसके बाद भी यहाने का ट्राइक किया, तो साउंड नहीं रहेगा, हमेशा के लिए पहज हो जाएगा है, मुझे तो यह पागल लगता है, अपने रेंज के बारें बता कर हमें डरा रहा है है, वो कौन है मालूम है, प्यार करने वाले, यह कौन हूँ पता है, तुम सब इस्पेक्टर वो एस्पी है ट्यूटी निभाने की जगे सिवेल ड्रेस में यहां आए हो, यह जम्चागिरी क्या है तुम्चा देश भक्तुमें, देश के लोगों की जन बचाने वाला, नाम वीर वेंकर सत्यनाराण स्वामी है, गरीमों की साहता करने वाला तुस्य में कोई मतलब नहीं, उस तरकी को आमारी तरफ वेज़ दो उसके लिए तुम यहां से जाओगे तब न यह नहीं मानने वाला, इसे आमारी पुलिस की मार दिखानी ही पड़ेगी कि अपने दुश्मन को वीक्नेस नहीं बताता, लेकिन मैं बता रहा हूं, मेरी एक वीक्नेस है, मुझे शुरू करना तो आता है, और उसे रोकना मुझे बिल्कुल भी नहीं आता है, भागना है तो अभी भाग जाओ, बीच में भागे तो, भगा भगा कर मारूंगा सबको कि बता हिएर है वो आता है वो करना सबको फको भागे व करुछते हैं झाता है तो आता है भागे बता है झाल, तो झाल, तो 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 झाल! आपसे बूसा इंता बीजसे बूसा जूसे बूसा झाप झाप लूनुवार नक लूण भूणा झाप लूणा झाप आप झाप, आप झाप, हा झाप! आए मैंने पहले ही कहा था कि मजे शुरू करना तो आता है लेकिन रोकना नहीं आता है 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 हमारा बेक्ग्राउंड क्या है पता है तुझे जब मैं किसी के मुझ में हाथ डालता हूं तो बेक्ग्राउंड अंडर्ग्राउंड नहीं देखता हूं डिसीजन लेने के बाद कंप्रोवाइस नहीं करता कंप्रोवाइस करने के बाद डिसीजन नहीं लेता लड़के के इसे चम्चों को भेड़ने वाले खर्चे से बात कर आओ जाओ अलो मैं स्पी ठाकुर बोल रहा हूं मंत्री जी है क्या और कितना वेट करना होगा अगर आपको उनसे बात करना है तो अपॉइंटमेंट लेना नहीं समझ गया न उसे एक चांस दिया था यूज नहीं किया कल इस सत्यनारार स्वामी के गाउं में इन दोनों के इंगिजमेंट है महुरत दस बजे का वाई और आकर मुझसे मिले ये म मेरा अपॉइंटमेंट है वंती जी कोई अपॉइंटमेंट दिया है उसका आड़ेस भालू मैं क्यों तुम जाओगे वाँ नहीं उसका काम खतम करवाने के लिए उससे मिलना है क्या हाप जाएंगे उससे मिलने आशर्वा सेवा करने वाले लोग सदाचारी होते हैं बातो अगर वो समझधार इंसान हुआ तो मेरे जाने के बाद वहां मारा जाएगा अगर नहीं समझा तो मेरे वहां रहते हुए मारा जाएगा शर्मा टाइम कितना वाएगा जाने नौ बज रहे हैं दस बजे का टाइम देखकर अभी तक नहीं आया अपनी मौल का कितनी बेसवरी से इंतजार कर रहा है आता ही होगा क्यों रहे और कितनी बैट करना होगा जलनी बता आओ हुआ है तुम्हें भी मेरी इज़त का ख्याल है तो मैंसा क्यों सुच रहे हूं मुझे टाइम देकर तुम टाइम पर नहीं है मैं गुस्से में जल्दी आ जाता हूं जो मुझे बारने की सोचता है वो खुदी मरने लगता है यह बात याद रखना और सुनो कल तुमने एपॉइंट में लेट दिया था इसलिए मैंने एंट्री लेट की हो मगर जाते हुए तुम लेट के जाएगा एक-एक हाथ पर अलग करके भेजूँगा क्या कर लेगा तू मैं क्या करूंगा नहीं बोल 테क्स हुद डिया करेगा करना सही होगा यह मैं डिसाइड करूँगा क्या तू डिसाइड के लेगा यह प्रतापना अशेंबली में रहते वक्त बहुत साफ्ट रहता है बाहर आते ही वाइलेंस हो जाता है या भी दिखाता हूं प्रेक्टिकली मेरे साथ जो सीक्रोटी आए हुए ना वो चालीस आदमी है परसनल लेकर आये बॉडिगार तीस हाद में तस आदमी हैं इन सब के हाथ में 20 मशिन गंद 10 एक ए हैं एक इशारा किया तो सारी बुलेट तेरी बॉडि को पीस पीस के रख देगी तू डिसाइट करेगा मैंने जो लिस्ट दी है उससे तुझे डर नहीं लग रहा है प्रता प्राणा मैं तुम्हारे पास आया हूं या तुम मेरे पास आये हो मैं ही तुम्हारे पास आया कि अद्धूरे के दो मिनिट तक कालर ऐसे ही पकड़ कर रखोगे तो साबित हो जाएगा कि तुम्हारे मर्द हो है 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 जबर देवा है है तो अधर दीदेवा है यह तो इतनी मर्दान गिये तुमारे अंदर आदमी लेकर आया था ना तुम्हारे पीछे जो लोग है तुम्हारी पोस्ट से डर कर आय हुई भीड़ है मेरे पीछे जो लोग है मुझे चाहने वाली भीड़ है इसमें कोई मजदूरी करने वाला है कोई दूद बेजने वाला है बरतन बनाने वाला कुमार है प्यार करने वाला यह राखी बानने वाली बड़ी बहन है चोटी बहन भी और इसमें तुम जैसे लोगों को उपर बचाने वाले खतरनाक लोग भी हैं अपने हाथों से रोज मेहनत करने वाले अपने लोहे जैसे हाथों से फॉलादी हाथों से एक दिन अपने सब कान छोड़कर अपने अपने हाथों में आउजार उठा लिये तो यह दुबारा एलेक्शन होना है कि इतनी सारी जनता की भिल्ड का उनसी जात कहता हुआ जात का नाम लेकर भड़काना चाहता है तो फिर सुन मेरा परिवार ब्रामन का परिवार है दौलत मेरे पास खानना नहीं है मूँसे हमेशा अच्छे शब्डे ही निकलते है मैं कश्टों को सहने वाले दलतों का, कुमारों का, लोहारों का, सुनारों का, नाई ब्रामनों का बनिया यादव सब का भाई हूँ मैं दुश्मनों के लिए रावन हूँ व्यक्टित्वर का राजकुमार हूँ मा का दुलारा बच्चा हूँ शान में एक रेट्डी हूँ ठाकत में एक योध्धा हूँ तब जातियों को मिलाकर बनाईए वीर वेंकर सत्यनारायन स्वामी कब तक जाति के नाम पे लडाओगे जन श्यूंता की भीड ने अगर गुस्ते में आकर एक आवाज लगाई तो सर सर मेरा ओडियो गया उन्होंने अगर एक्षिन सुरू किया तो हमारा वीडियो भी चला जाएगा क्या खाली मूझ चला रहा हुँ क्या खाली मुझ चला रहा हूं आपका होडियो भी गया क्या उनका कहना सही है ना क्या प्रता प्राणा यहां से जिन्दा वापस जाना है तो एक ही रास्ता है कश गर्स अजों से मंतर पढ़कर इनकी शाधी पक्की करो मैं इसमें गलत क्या है जवच्छ संपूर्ण ब्रह्मनों घ़र में जनमलिया है मंतर पढ़कर शाधी करवाने से भुण्यों और त्यार मिलेगा यह बूरा स्टेट सेलूट मारने वाले मंत्री को मैं मैं मंत्र पढ़कर उसके शाधी पक्षी करूं करता हूं कि इस गाओं कोई परबाद कर दूंगा मैं अरे साइर कि अगे शुच कि नॉनेट को नहीं करेक्ट हो रहा है यह क्या को रिगिस्तान है यह जाते हैं वहां पे टावर भी लेगाए यहीं बोलते हैं ना आज वहां टावर पर जिस तरा गोल पर मख्य चिपकती आदमी चित क्याश्य क्यास है मंत्र ये क्रास्ता है पर्दीचे जली से पढ़िए मंत्र यहां पर मंत्र पढ़ना ही होगा वक्रतुन्य महाकाय सूर्य कोटी समप्रभ निर्विग्णम गुर्मेदे सर्वकाय सु सर्वता आप टेंशन मत लीजिये मैं उसे निपट लूगी मेरे हैंसम एस भावानी को एकदम से चुपने वाला काठा अच्छा लगता है कड़वा होने पर भी करेला अच्छा लगता है सहरीला पिच्छु भी मुझे अच्छा लगता है मुझे तेज धूपी बहुत अच्छी लगती है पर उन सब से तुम बहुत होट हो ओ मेरे हैंसम अब जाओगे यहां से आखों के सामने एक अबसूरत लड़की खड़ी है तुम उसे जरा बिभाव नहीं दे रहे हो तुम्हें अपना मनाना भी एक चैलेंज होगा कम समय में ही मेरे बारे में बहुत ज्यादा जान लिया तुमने इस भवानी से शादी कर लो इस पूरे स्ट्रेट के दामाद बन जाओगे पॉजिशन का भी मजा ले सकते हुए वो मंत्री की लड़की हो लड़की उस पत का ही भरूसा नहीं है उसके दवारा मिलने वाली पॉजिशन पर कैसे यकिन कर लूँ दिल की गहराई में समा गए हो इस बात को सुनकर ही तुमारे साथ रहने का मन कर रहा है ए तुम किस मिटी से बने हो बिर हैंसम ओ इंजन In your mind, you can find All the Keys to Return In your mind, you can find All the Keys to Return In your mind, you can find All the Keys to Return Jaaahindian ू Trad 열심히 Mexicans तर थे उल्लाष भाल लियो के लिस मेवल व आज द आधो । य लिषा लीम – चरॉ लियो पे लिए लियो चरीम कि अ१र अएब के जले हो करी यलिनियन किसे न रोख सके आधी तूफारी यलिनियन वत्त में ये मरने वाला किसी से न ये तो डर रे वाला सुर्व से ये लणने वाला इस अफ ये तो करने वाला पत्रों से ये तो है खेलने वाला वंने की सब को खुशी देने वाला ये जो चाहे तो छूले आसमा जुखा दे कदमों में सारा ये जमा ये है इंडियन, ये है इंडियन, ये है इंडियन, ये है इंडियन कर दो कर दो कि मेरा इंडियन सबके जबत है नम इसका सबके ही फचत है काम इसका छोड़े न किसी भी जुरमी प्हाए ये जो चाहे तो छुले आसमों जुकों दे करदू में सारह ये जमा ये है इंडी और、 ये है इंडी और, ये है इंडी और, ये ही है You'll never find a better time You'll know the game and all it holds You'll never find a better time To watch it now as it unfolds I'll never find a better time खत्रों का है खिलाडी ये, सौब पे एक है भारी ये, है चालाक शिकारी टुक टुक ताकत इसके वाजु में, दोशे इसके सीने में, ये दिल वाला टुक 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 ये है इंडियन आगे आगे ही बस बढ़ है ये इंडियन, शोलुक टे हुस के चले इंडियन जो बॉस है ये फिर जो शिला, शेर से भी जदा, है ये फूरतिला, मिटा दे जड़ सही पापी का ये ये जचाहे तो छूले आस्रेमा, छुका दे कदमों में सारा ये जगा ये है इंडियन, इसे न रोख सके आगे तूफा मिंडियन पतत में ये रने वाला, इसे से न ये तो डरने वाला ये है इंडियन, इसे ये रने वाला, इसे ये तो करने वाला पत्रों से ये तो ठेके लेने वाला, अम्ने की सब को खुशी देने वाला ये जो चाहे तो छूले आसमा, जुपा दे कदमों में सारा ये जहां काशी, तुमने जैसे बोला था वैसे ही का आदमी को लेकर आया हूँ रेस वालों को बलाता हूँ, उसको नगाब पेना दो नगाब के साथ ही लेकर आया हूँ मैं अपने गाव में तुमस्त से मिलने आयागा और तुम्झे चोड़ बना कर लिया तु चोड़ी नहीं, एक खुणी भी है ये बात पेस के सामने बोलनी होगी मैं नहीं बोलूंगा, ये नहीं बोलने के तो मारा जाएगा कारी देखा हुआ चेहरा लग रहा है न CBI चीप P.K. बोजया, यहाँ पर स्पेशल ओफिसर पॉइंट किया हुआ है Sir! ये हासा जो हुआ है वो किसी और के घर में नहीं हमारी ही फैमिली में से हुआ है ये सोचकर उसे पकड़ने के लिए मैं एक पाखल कुत्तिक तरफ घुम रहा हुआ हूँ रिपोर्स कहा है? चान से खिलने वालों की चान ले लेता हूँ मैं इस एविडेंस को देखकर सब हास्सों का एक ही रिलेशन नहीं सबी हास्सों में एक ही सवाल नजर आ रहा है जान को बचाने वाले आदमी नहीं इस हस्सों का अंजाम दिया है सो हथ्या करने वाला अलग-अलग इंसाण नहीं एक ही है इक ही है? इतना ही नहीं उस टेक्सी डरावे ने जैसा कहा है वह भूरा आदमी नहीं है एक ज़वान इंसान है लेकिन उसकी वीकनेसी हमें उस तक पहुंचाईगी जहां जान को खत्रा होता है वहां वो बचाने आता है ये एक विचितर तरह का केस है ये औरत हॉस्पिटल में अपने बच्चे को कोमा में घुटगुट कर मरते हुए नहीं देखना चाहती है इसलिए अपील की है कारण है गरीबी हॉस्पिटल के खर्चे के लिए पैसे नहीं होने के कारण वो अपने बच्चों को खुछ जान से मारना चाहती है इसलिए उसरे कोर्ट में अपील की कोई जगे ना चूटे सब जगे माइक्रो कैमरा लगा दिये है ना यस सर किरेश किसी पर शाक हो दो से परन्त अरस्ट कर लेना ओकी सर सब की नजर एक ही जगे पर होनी चाहिए वो यहां पर आएगा क्या के के डैफिनिट आएगा यहां किसी की भी जान नहीं जानी हो इस अब हो एक मा के दुख को मैं समझ सकता हूँ लेकिन कानून के तहत और भारती हुने के नाते आत्मत्या करने की अनमती नहीं दे सकते आपके बच्चों का पालन करने की जिम्बेदारी आपकी है यह केस को मैं खारिश करता हूँ आप कानून बदल दीजिए मैं उसे तड़ब यह नहीं देख सकते हैं जोड़ मुझे कानून नहीं बद दूँगा वह बच्चे तेरे ही है नार दे उन्हें किसी को पता नहीं चलेगा नमस्ते जजज साब कोन हो तुम मुझे अपने बारे में बताने की आदत शुरू से ही नहीं है आपने जो न्याय किया है उसमें एक छोटी सी गलती है उसे सही कर लीजे यही कहने आया हूँ मुझे न्याय सिखाएगा वो बात नहीं है ज्यादा बोल रहा है तुने जो न्याय किया उसमें क्या गलती है पना है मा कोई बच्चे की देखभाल करने के लिए का उसका पालन ना कर पाने के कारण वाने अपने बच्चे को जहर दे दिया और खुद भी जहर खा लिया तो इसके सिम्मेदार तुम होगे समझें अगर कानून भावना में भे गया तो कैसे होगा कैसे ने करेंगे रोटांग का फैसला ना करने वाला नाइदिश नहीं नहीं को मारने वाला रक्षय भी एक तु आर का साथ न देकर जांड की रक्षा करने के बात करकर के तुने बहुत बड़ी गल्टिक किये यह पूड़ा कोन है डायरेक्ट जस्साब के पास जाकर जिंदगी के बारे में आर्गुमेंट कर रहा है कहीं यह वो तो नहीं है ज्यादा बोला तो किसने किसी केस में फसा कर तेल बेदूंगा ऐसी पवित्र जगहे पर तेरे जैसे इंचान का कोई के के यहां तुम्हें जो बुड़ा भी नहीं और जज़ भी नहीं है यह बुड़ा इतनी दूर लेके कैप्चर को बने रोके डर्र पड़े ही जा रहा है यह बुड़ा ही है क्या क्रिश्ट इस बुड़े को जवानों बद दो के के मैंने से कोट के बाहर देखा था यस कोट के कोरिडर में मैंने भी देखा है मुन्हा मुझे तुरंद इसकी डिटेर चाहिए वीर वेंकर सत्यनाराण स्वामी के के कली हम जाकर उसे अरेश्ट कर लेंगे तुम जाओगे लेकिन वापस नहीं आओगे ऐसा क्यों उसकी ताकत वो गाओं और उस गाओं के लोग है सो उस गाओं में दिन में जाकर उसे पकड़ना बहुत मुश्किल काम है यही सही समय है इतनी रात में हमारे पुलिस वाने रात के दो बजे उस गाओं के सब घरों में ताले लगा देंगे रात और आज सभी लोगों को अरेस्ट कर लेंगे ऐसा होगा तो ही हम उसे अरेस्ट कर सकते हैं मैं काशी बोल रहा हूं ओके काशी शर्मा भुष सिविया को काशी के बैस से मरवा दूगा उसी समय मैं अपने बेटे को भी मरवा दूगा वह आपका बेटा है सर जनम देने वाले को मारने का हग भी मुझे ही मिलना चाहिए इस वीर सत्य नारायन चानवरों की तरह काट काट कर मार मार कर फेकने के लिए जिसके लिए मुझे कुछ बहादूर और तगड़े इंसानों की जरुवत थी इसलिए मैंने केरला से कुछ गुंडों को बलवाया है जाँ टाँ जाँ गुंडों के लिए खवाद। हएँ भोऑ्टर गजी गजी देना गथ जाँ इसके लिए पाव वाव्ट काव जड़। खचछा दूश जड़। झाझ झा छो मिजशाई झावड़। खुआ खुआ! खुआ खुआ! खुआ! जदियों, जदिशे लुए लुए गुआ खुआ खुआ! लुआ हुआ खुआ खुआ खुआ! तेदी, तेदी. तेदी, तेदी, तेदी? यरुझावाएएएएएएएएएएएए-घजदी आहो! आहो! पुर्च करतेदी तेए! आहो! घपह जएुड़ाए। शर शरर शर शर दो हाँ इतने सालों बाद, मेरी सालों से भक्ते सुनली भगवानने शार्दा, शार्दा आज चोड़ने के बाद बताऊंगा कि मैं कौन हूँ और तुम जो बोलोगे वो भी सुनूँगा मुझे बहुत गुस्सा आता है, मैं मामूली तरह से जब मारता हूँ तो आदमी तुरण मर जाता है, स्वार्ग की तरह गुस्सा आने पर आदमी को जानवर की तरह मारता हूँ, नरक की तरह अभी सेंपल देखा था न, स्वार्ग जैसे आ नरक जैसे हाई है झह पर ऐ जो, झह बो झो, पर झो, पर झिह पर आजlegen मैं कौन हो बताओ क्या तुम कितने आदमी हो मेरी तरह कितने आदमीं है अकेले हो जिंगल डिजिट पचासा अदमी यह निया डबल डिजिट को एक सिंगल डिजिट जानवर की तर हमारे तो उसे क्या कहते है आहे अकेल हां हाँ हाँ ए करता है इस अकेले मर्द की एक ही जनम में दूसरी एंट्री है जहां जान लेने की कोशिछ की जाती है वहां पर मैं ब्रगेट ओजाता हूं यह मेरी सेकन्ड इनिंग है बेटा अकेला मार्द उम्र एक साथ कि युद्र फिर से शुरू हो गया अगर उन्हें कुछ भी हुआ तो इस गाउं के सब लोग मिलकर तुम्हें नहीं छोड़ेंगे समझे तुम यहां देखो अरे सत्या बाबु हमें चाहिए उन्हें कहां पर रखाए बताईए नहीं बताओगे तो आग लगा देंगे अरे रोप्र को फॉल किया क्या कर दिया है सत्या कुछ कहना चाहती है लेकि समझ में नहीं आ रहा है यह आपी का नाम ले रही है पहले जैसा ठीक कर दो भगवान क्या हो गया मैंने भेजाता पचास मल्यालियों को क्या हो गया उनको बता नहीं उसे किसी अंजान आद्मी ने मार दिया बता नहीं वो कौन है जाओ न अटकर यह शर्मा उन लोगों ने अगर अपना मूँ खोल दिया तो मैं तो दिली के तिहार जिल में बत रहूंगा सर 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 पहले मेरी पुरी बात दो सुने सर वो सत्नरायन स्वामी सीबी वाई वाला की आखों में धूल छोक कर उन पचास आदमियों को ले गया हो अगर ये बात सही है फिर मुझे टेंशन नहीं हो क्यों उन सीबी आई के हाथ हो उनके साथ साथ सबूत भी खतम हो जाएगे ओ डैड़ी आप इतना टेंशन क्यों ले रहे हो वो सीबी आई के हाथों में है आप ऐसा समझ रहे हो लेकिन वो चल्द ही मेरे प्यार में फज जाएगा वो मेरी सासों में है वो मुझे अपनी बाहों में लेकर चूम रहा है जैसे ये धर्ती आसमान को चूना चाहती है मैं तुम्हे चूना चाहती हूँ जैसे ये खुश्बुदार पानी मेरे बदन को चू रहा है वो भी बेना किसी डर के मेरे शरीर के एक एक अंग को छू रहा है जैसे ये आग जल रही है वैसे ही मेरा सारा शरीर जल रहा है देखो, आकाश में बादल समा गए है वैसे ही तुम मुझे में समा जाओ फर्स टाइम मुझे शरम आ रही है उसे अपने प्यार में बादने की शक्ती सिर्फ एक ही में है और वो मैं ही हूँ ये मेरा प्यार है ये पागलपन ओ मेरे हैंसम होगे सत्तनारण सुवामी बोलो तुमने शम्शान में इंस्पेक्टर सुरेश की किस वज़े से हत्या की थी मैंने हत्या नहीं किये है अल जिए सब्सक्राइघ ज़िक ये पाता करने के लिए Techieson के आई कर वाने के लिएंटर्यकेशन में सच्चाइच क्या ही ये पता करने के लिए मैं यहां पर आया हूं इसको मेरी भीखने मैं समझना बना, रख, इस अधत से,े,स अधत से,ँ से, क्यक्य, म्योफक्न, सर अपसे मिलने के लिए काथिनाई आया सर प्रिस नहीं हो ELB ふ left कि आप कलती की सजा देने वाला मर्द होता है कलती होने से पहले ही रोकने वाला मैं अकेला मर्द हूं उम्र एक केके तुम जिसे ढून रहे हो वो मैं हूं अत्या करने वाला भी मैं हूं मिस्टर सपनर स्वामी हत्या करने वाला असलिया भी हमें मिल गया है कुछ चीजा आप दुनों की एक जैसी होने के कारण मिस अंडेस्टेंडिंग सारी आप जा सकते हैं केके वो वो कौन है बेटा तुम्हारी इच्छा और आलोचना के बारे में सुना था देर गायश्मान भ प्रिटेंगे ना हमारी ड्यूटी है लेकिन उन्हें मारकर आप भी गलत करें हैं भी टिश शासन अभी तक गया नहीं कि क्या गलत है क्या सही यह जानने वाले तुम जूनियर हो मैं सीनियर हो बेटा गलत काम करने वालों को सजा भी तो तुम भी दिया करते हो उन लोगों को संसार से अटा दू यह मेरी सोच है गुरू जी आपकी बातें सुनकर लगता है जैसे कि मैं अपनी आत्मा से बात कर रहा हूं सुनकर कुछ इंस्परेशन भी मिल रही है कभी न कभी तुम भ अज़िए गुरू जी तुरुका सर पूर्यों को अरेस्ट करो उससे बचाने के लिए आया था अपने आपको अरेस्ट करवाने के लिए नहीं यहां पर पूरे जदा इस टैल दिखा रहा है अज़िए अंग्रेजों से लड़ने वाला शरीर है तुम तो चोर चकों से लड़ते हो मुझसे लड़ोगे बच्चे हो अधिए अज़िए इसो अ एिसो पजेखग। बंचोर अुम आपकों से लोगए लोगखिए और नहें अपीघा तलाग राग शो बार आण राग झान! परस परसन है काशी फोन जा तो चुट तन्वार मेरे हवाले करो वर्ना मुझे गोली चिलनी बड़ेगी बोक्त् बख gü अरा, इना अरू करो कर फिमें तकाथ क्याक क्यां थ। क्याद, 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 क्याया थेया थेया भी द्हु यू ज्यू कशी उस सत्नारा स्वामी को मार दिया ना? इतने बड़े आदमी के होते हुए ऐसा कैसे हो जाएगा फर्स पर्सन वही मंत्री ए कौन है तू? बताता हूँ चिंता मत करो तुम्हें एक सूत्रवा क्या पता है? किया है वो? शांती से ही सफलता मिलती है कितने लोगों की जान लेका तू मंत्री बनाए ये तेरी पुरानी कहानी है बेटे को मार कर बद्दा लेने की सोचा था ये मेरी सिंगल लाइन स्टोरी है ये बात तुझे कैसे मालू है? इतना ही नहीं तेरे पचास आद्मियों को भी मैंने ही लापता किया था मेरा नेक्स टारगेट तू है सूत्रवा क्या पता है न बचे? मालू मैं शान्ती से ही सफ़ता मिलती है अब वो नहीं है बचे आलस्य और अमरत ही विश है ये वैसे तू है को? अकेला मर्द अकेला मर्द? कमिंग सून नही तरीके से मिलूंगा मुझसे मिलेगा तू मैं तुछे मार दूँगा कितने लोगों को मारेगा तू तू यहां पर अपने बेटे को तुम भुल गया हो तुम्हारी सिक्योर्टी उसे नहीं भूली है इसलिए अंदर आने का मौखा मिल गया बोनस मिल गया है अंदर तू आ गया है लेकिन बाहर कैसे सोचने में थोड़ा डर सा लग रहा है न क्यों मैं आपके पास आया हूं आप मेरे पास नहीं आये हैं तू मेरे पास आया है बापरे बाद बाद पर मार दिया हम वहां गये तो हमारी गलती थी यहां पर आना भी हमारी गलती है मेरे अड़े पर आकर मुझे धंकी दे रहा है तू कि इतने हिम्मत हो गई तेरी सर मेरी एक वीकनेस है थोड़ा गुस्ते वाला हूं मैं अपने अड़े पर रहकर किसी को मारने में शर्माता हूं और वहीं किसी दूसरे गड़े पर जाता हूं तो बिना सेंटीमेंट उसकी चटनी बनाने में देर नहीं करता मैंने जो सोचा था इस नहीं बोल दिया है बार बार तु एक राजनेता से पंगा ले रहा है उसमें रहकर तु इतना क्यों छल रहा है इज़त से उनको आशरवाद देने की जगह उन पर अटेक करवाता है वो मेरा लड़का है मैं जो चाहूं उसका करूं वो कल तेरा बेटा था तेरी फैमली थ प्रेक देकर जमाग को 360 डिगरी घुमा दूंगा जब जमाग काम करने लगता है ना तो किसी की बात सुनाई नहीं देती डर गया ना तो शॉर्ट कर से आया है मैं स्टेट आया हूं तो बारा इनके बीच में अगर आया तो तेरे लिए भगवान भी मैं हूं शैतान भी मैं हूं एए मारना मेरे स्लेबस में नहीं लिखा हुआ है इसलिए छोड़ रहा हूं टेक केर ठी कधा नहीं तो किसका क्रिया कराम होगा एक बार भी असली में नहीं देख पाता हूं हमेशा फिल्म में लिखता हूं क्या हुआ मार दोगे आपके पूरी जयादा इस बिनामिक शर्मा के नाम है याद आएगा क्या पुर्म शर्म में लिखता में लिखता हूं मेरी बातों से तु तु तुझे कुछ नहीं हुआ पर तुझे इस तरह छूने से मुझे यहां अच्छा लगा ओ मेरी हैंसम तु लड़की है की क्या है मुझे लड़की हुआ नहीं कहता है मैं खुदी शर्मा रही हूँ मेरी खुबसूर्ती देखकर तु खुद ही मेरे पास सलाएगा हुहुहू। हुँू खुद शर्मा रही है हुँुू... हुँ... हुँ... अंदाज नशीले दिल लूटे मेरा आह जनमन आँ आँ आ इकुपू ये आँ आ आ इकुपू ये तुपान मजाए जवानी मेरे उस नाखने कहे जनलूटे ये जरी ये तरी मुझानी रख्रा इकुपू ये कर दो कर दो चान शी दिल रुबा मैं तेरे इश्क में डूबा तु ही मेरे दिल की तमन्दा जाने जाओ यारा मैं हूँ तेरी मेर भूबा चाना जोड़ी अपनी क्या कहना दिल क्या तु मेरे जाओ फिलो जान क्या मेरा इमान रो तु है पठाका जवानी तेरी दमाका दमा दम पीजाओं मैं तेरे इश्क को प्याला ए रहाओं रोजिशियो जाती रहाओं मैंस चने कि एकनिए इक बना इसामें मैंद थाओं मैंद magnet, कि एकनिए उन पीजाओं मैं इस भीयदी मैंद आगेत बंद जिसमें तेरा शोला ये उसमें तेरा नशा चीज मसल हूँ आजा चक दू दिल है मेरा रंगिला ना हो जाए कुछ खता दिल में हर चल मचा दे यार दू चले लगा है दिल में जादू देरा खुद पे नहीं अब है काबू मेरा तो लड़का है दिवाना शमक परवना तेर दो इशबे कुर्वा जानी में भी जाओ तेरी आदाएं बिजली की राएं अंदाज नशीले दिल उठे मेरा आँ जन्मन्स पिछली बार कैसे जीते थे इस बार के एलेक्शन में भी हमारी पार्टी जीतेगी क्यों दोस्तो ठीक है ठीक है ठीक है सर हमने करोड़ो रूपिय का कॉंट्रिक्ट दिया था ने आपका हिस्सा पचास क्रोड़ आपके स्विस्स बैंक में डाल दिया है वह एमाउंट मेरे अकाउंट में ट्रांसपर होगा है मुझे अब अपना ठाउंट देखना होगा कि अब आओ इपना प्यार क्यों आ रहा है कि दरवाजा क्यों बंद कर दिया कहीं ये पागल तो नहीं हो गिया। कि केसर कपड़े क्यों तार रहे हो मैं तुम्हे कुछ दिखाना चाहता हूँ नहीं सार इसकूल में सब मुझे क्लेमर बाकले बाय काते थे बच्पना था समय वो ऐसा दीन भी कभी आएगा सोचना नहीं था चुप चाप अपना मोबाइल का कैमरा चालू करो वोने जारा घोर आप जो दिखाने बले थे यह वो है साब वो क्या जानते हो बिल्कुल जानता हो सर हीरोईने यहां बनवाती है आपने वहां बनवाया है और कहा का बनवाया है मुझ बंद करके उस टैट्टू का फोटो खेच यह क्या है सर किसी का रोल नंबर है क्या यह मेरे स्विस्पेंग के का उनका पासवर्ड है इतने चालाग है आप किसी को पता ना चल इसलिए अपने पिछमारे लिखा रखा है अप्रबाब मेरे कांट मेंसे पैसा मेरे पिरा और कोई ने निकाल सकता है मेरे कांट मेंसे पैसा निकालने वाला दूसरा कांट होडर कौन है तेरे ब्लैंट को ब्लैंक करने वाला वाइरस में ही हूँ अकेला मर्द अच्छे लोगों के लिए अच्छा खराब लोगों के लिए वाइरस में है तेरी पीट पर एक साप है आम आ राइट शौक लगा ना फुषकर मैं नहाते हुए तेरी खाली पीट का फोटो आया था उससे देखकर मैंने तेरा सीक्रेट पकड़ लिया तूने जो कोट छपाया उसे मैंने सॉल कर लिया अब तू सोच रहा होगा कि मैंने उन पैसों का क्या किया अब वो मेरे पास नहीं है बच्चे तेरा सारा पैसा जनता को जनता को बचाने वाली संस्ताओं के एकाउंट में कपका डाल दिया है तुझे अपना पैसा वापस चाहिए तो तूने जिनको मारा उनका घर और परिवार तुझे चलाना होगा तूने अब तक जो जाने है यह उसका प्राइश्चेत है और तेरे पास जो दौलत है तेरे जीवन भर की कवाई में तुस्से छीन लूगा यही मेरा नेक्स्टेफ है किसी तरह तुझे तेरे पस से हटा लाए कहा था ने एक अलग तरह से मिलूगा बच्चे कैसा लगा मेरा परिचाह लग रहा है न का है कि वह वह से बिसेता है को छीज की कमिंगा दशूरत है नून मैं सबको方 हुट सब को चुनना लगा कर चला गए यह कब हुआ मैं इस तो रेखा नहीं आप मुझस से बहुत बाते चीपने तुझे नहीं पता है उसका घुस्सा अब इसमर्ट क्यों चाहरे है सार अकेले मर्द के बारे में पुछ रहे है सार चल्दी पकड़कर नाचू एए चौबिस घंटे के अंदर उस अकेले मर्द को पकड़कर मेरे पास लेकर आओ नहीं तो तुम सबको साड़ी और ब्लाउज पहना कर मेकप करवा कर रोट पर डांस करवाओंगा याद रखना याद रखना कहा गया है शिट हमारी यहालत कर दी उस अकेले मर्द को छोड़ है क्या है बलो क्रिश्प अंग्रेजों के साथ लड़ने वाला आदमी है वो अंग्रेजों के साथ लड़ने वाला आदमी तो 1945 से पहले का हुआ है दुरुगा एक काम करते हैं इंटरनेट पर जाकर अकेले मर्द के बारे में कुछ डिटेल मिलती है कि ट्राइब करो वेंकट पूर अभी वेंकट राज में बदल गया है वही वेंकट राज थोड़े दिनों में सत्य नरान हो गया है वेंकटा पूर मतलब सत्य नरान स्वामी का गाव है करें अखेला मर्द ही तो सत्य नरान स्वामी का अराज है शैद इनका उनसे कोई रिष्टा हो सकता है रुक चाओ, एक कदम भी आगे बढ़ाया न, तो सोच लो कि इस गाउं से जिन्दा वापस नहीं जा पाओगे तत्या, देखो इस बार हम तुमारे लिए नहीं आये हैं, हमारी इस गर से अक्यले मर्द का कोई रिष्टा है, वो क्या रिष्टा है मालूम करने आए यह एक पवित्र घर है, अगर उनका इस घर से सच में कोई रिष्टा होता, तो यह हमारे लिए गर्व की बात होती, वो, मामूली आदमी नहीं है, प्रिट्रिश काल में, most wanted terrorist, अब हमारे देश में रहकर, हमारे लोगों की हत्या करने वाला, एक देश द्रोही, देश द्रोही कौन है रे वो देश द्रोही, एक बार और उनके बारे में गलत बात की तो, तो काट कर फेग दूगी, एए, शत्रु आदमी को भी मित्र समझने वाले इंसान को, देश के लिए संगश करने वाले वीर को देश द्रोही कहते हैं, एए, उनके बारे में तुम क्या जानते हो, तुम महातमा गांधी की बारे में जानते हो चाचा नेहरू की बारे में जानते हो सुबाश्चंद्र बोस की बारे में जानते हो लेकिन इन सब के अलावा अकेले मर्द के बारे में मालूम है तुम लोगों को करो definish ऑर ओंग ऑष गइ गईटकि गजomb पॉछ ज通ौ ऑड़ जाओ जब कर दो कर दो कर दो हुए मैं चालू रखूंगा आज से मैं जन्मो भूमी की रख्षा करूंगा जब तक भारतिय दिल पर हाथ रखकर खुशी से मैं स्वतंत्र हूने ही बोलेंगे भारतिय लोगों की जान की रख्षा करने के लिए संगर्श करता रहूंगा ये मेरा मात्र भूमी को दिया हुआ वचन है वचन है रगुपती राजा राम को ऐसा नहीं करना जाहिए था राजा राम ने ऐसा किया है मुझे विश्वास नहीं हो रहा है उनको मेरी तरफ से शुक्काम नाएं इंडियन साडी कैसी लग रही है डारी इस दीग रेज साडी में तुम्हारी एक रेज सुन्दता अलग ही दिखाई दे रही है वन्दे माटरम कौन है यहाँ पर किसने वन्दे माटरम बोना है तुमने ही जाए यह साडी यहाँ पर कैसे आया साडी लेकरे का औरत आई थी यह साडी तुमने दी है कहकर गई वो औरत कैसे दिखती थी सब गुड़ों में संपन हमारी शारदा बेटी को अच्छे मन से उससे अपनी घर की भव बुना रहे हो इस बात की बुझे बहुत खोशी हो रही है नाती चरामी यहां देखो युक नीती सरुकाल सभा से लेकर वर्दू की हमेशा आप रक्षा करेंगे आपने इसको यह वच्चन दिया है इसका यह मतलब है टकलस कैसी लगी जो मैंने तेरे लिए साडी भेची थी टकलस शूल ब्यूटिफुल साडी इस घंदी सी टी ग्रेट साडी में तुम्हारी खुबसूरती और ए ग्रेट सुंदरता अलग ही दिखाई दे रही है यही तह मैं देखने आया हूँ इसके कपड़े एक एक करके उतारते समय तुम्हें आगे खूल कर देखना होगा कौन संबारत है जो तुझे बचाएगा उसका सर धर से अलग कर दूगा तेरे शरीर के एक कपड़े को तेरे शरीर से अलग कर दूगा और तुझे नंगा करके इन लोगे के सामने चाहूँआ चोड़ दो उसे वर्ग ली चोड़ दो उसे उसके तार नजसर रुख पर दो किसलिए आप लोग डर रहे हो यह डर ही इसकी ताकत है यह पागल कुत्त है बद्दुख में गोली के होने तक यह हमें बारता रहेगा उसके बाद हमारे हाथों कुत्ते की मौत मारा जाएगा क्या तू अंग्रेज उसे ठकर लेगी है बोल तिकु नहीं वह किस साथ आधा ना मिलाओगे तो बनता है वन दमे की मातरा लगाओगे तो बनता है ते मे में आखी मातरा लगाओगे तो बनता है मां बनता में ता की मातरा लगाओगे तो बनता है ता में आखी मातरा लगाओगे तो बनता है राम बन्दे मौतरा बनता है तो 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 बनता है प्रिया, एक बाल भुछो को ताल दीजिए ना? एजी नवार! पंदे माताओ! पंदे माताओ! माताओ! जाकर जर्नल को मेरा संदेशने देना! क्या? किसने हमारे डगलस को मारा? कौन है वो?! जैगू पाची रगवार राजराम आफ्टर आल तीन लोग उने मिलकर डगलस को मार दिया सर तीन लोग नहीं है सर एक ही है वान अनली मार दिया एक करके आपके पास संदेश भेजा है सर वह खान होता है मैं संदेश सा भेजने वाला पास्टर फिर कभी ऐसा बोला तो चार्ट टुकड़े कर देंगे तेरे शरीर के तुमने भारतियों को समझ क्या रखा है हम लोग आदमे की इज़त करना चानते हैं तुम हमारी इज़त करोगे तो हम भी तुमारी इज़त करेंगे तुम हमें मारने की सोचोगे तो हम तुमार हाँ जोड गे लेकिन हांथ उठाने पर हम तुमरे हाँ से लेकर गर्धन तक लाड देंगे और हमारी भारतिय के उपर अगर को यत यत्याचार करेगा तो उसे बार कर उन्की रक्षा करेंगए चान हमारी जा सकती है तुम्हारी नहीं जा सकती, जिंदीगी एक होती है तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हें चाकू नहीं लगेगा या वुलेट नहीं लगेगी जनरल अब तुम्हें ये भारतिया 2.24 दे रहा है पहली, अगर तुम्हारे अंदर हिम्मत है तो वहां आकर डेगलस की बॉडी को आइडेटिफाई करके हस्ताक्षर करके लाश ले जाना और दूसरी तुम्हारे अंदर हिम्मत नहीं है तो वहां पर आकर बिना कुछ भी कहे चुपचा हमारे जंडे के सामने खले होकर सम्मान के साथ जैहिन कहकर अपने डेगलस की लाश ले जाना मंदे मातरा उसने जैसा कहा है क्या तुम लोग वैसा ही करोगे इस हिंदुस्तान से हमारे इस्ज़ चली जाएगी तुम लोग जाओ और कुट्टे की तरह उसे मार करने कर आओ कि अप कि है कि कि अ कुझ त scholarly जाओ कि प्सके कि कि खुला, खुला रगुपत्य रागव राजाराम नहीं आजी आदमी आदमी रगुपत्य रगव राजाराम साइ भाव रागव रजाराम नहीं है डुकलस का सर काट कर मुझको औपर करने वाला अकेला मर्द है अकेला मर्द अकेला मर्द आये, अभी ऐत्मिट में अदुत शाधी होगी वो देखिए, वह वार है वह है मेरी शार्दा बेटी वदू है अमंग पढ़िए अजया बजाओ कि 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 हमारे देश भारत की जंता आराम और शांती से जी सके इसलिए एक होकर सब लोग साथ मिलकर राणों की रक्षा के लिए संघर्ष करते रहेगे कि आखेलें मर्द की तरह अगर चार लोग और कड़के साउथ इंडिया में आहिंसा चारउत्रा फैल रही है आहिंसा के कारण हमारी आर्मी तभाह होती जा रही है आहिंसा के खारण जेल में से सब आदमी जेल तोड़कर भाग गयी इंडिया को स्वत्रता देनी पड़ेगी सिर्फ एक शार्थ पर इतने सालों के लडाई के बाद वेटेस गिंडम ने इंडिया को स्वत्रता दे है लेकिन उनकी आर्मी को नश्ट करने वाले इनकलावी को युद्केहदी की तरह हमें देना पड़ेगा ये उनकी शर्थ है है हमारा स्वराज का सपना पूरा हुआ दुबारा इस तलवार की जरूरत नहीं पड़ेगी इसलिए इसे सुरक्षित जगह पर दफना देते हैं कि कॉम्रेट्स इतने दिनों तक जो आपने मेरी सहायता किये उसके लिए मैं आप सबका आभारियों आज से आप अपने राज्य में जाकर आराम से रहें हमें स्वतनतता मिल गई है निर्भाय होकर परिवार के साथ रहें कि अब जार्दा ब्रिटिश सरकार की शर्त को मान कर मैं युद्ध कैदी बनकर जा रहा हूं कि मेरा वादा है कि मैं फिर से तुमारे पास वापस आऊँ बने माधरम ऐसे संगश करने वाले आदमियों को लंदन में ले जाकर इन्हीं की वज़े से इंडिया को छुटकारा मिला है ये सोच कर ब्रिटेन केंग्डम ने उन्हें सजा सुना कर उन सब पर अत्याचार किये के लेकिन वहां क्या हुआ था ये आज तक किसी को भी नहीं मालू मैं जाकर आओंगा मचंदिया था अपनी बात को सत्य करके ही वह वापस आये बेटा जूनियर हो तुम मैं तुम्हारा सीनियर हूँ गोरो को अपने लोगों से मरवा कर पूरे बिटीश वाले भी उन्हें कहीं पकड़ नहीं पाए उनके सामने जब अंग्रेज लोगों ने अपने घुटने टेक दिये थे उनका बाल भी कोई बाका नहीं कर पाया था चोटे बच्चे हो तुम तुम लोग क्या कर पाओगे आकाश और धर्ती से लेकर उनके लक्षयों को पुरा करने से उन्हें कोई भी नहीं रोक सकता बेटा ये बिचारे बहुत थक्कर आये हैं इन्हें पेट भर के ठंडा पानी पिला दे दीदी सारी जंता कह रहे है कि वो महान आदमी हमारे घर का हिस्सा है वो मेरे पिताजी है ये जानकर मुझे बड़ी खुशी हो रही है उनकी बातें सुनी थी लेकिन देख नहीं पाया अब फिर कभी देख पाऊंगा या नहीं मन बहुत तड़प रहा है दीदी हाई आप सब को एक होट नीज बताने वाला हूँ अकेला मर्द का खुलासता हो गया है दो मिनट पहले मैं सीब आफिसर था अभी उस जॉब से इस्तिफा देकर अकेले मर्द का स्वाब इमान करता हूं अकेला मर्द कल आपकी जानको खत्रा होगा तो पुलिस नहीं आएगी आपके घर वाले भी नहीं आपाएंगे लेकिन अकेला मर्द जरूर आएगा अकेला म देखा इन में कितना बदलाव आ गया है अकेला मर्द जनता के दिलों में इसलिए ये सब लोग अच्छा काम कर रहे हैं कुछ भी हो अकेला मर्द इससे सिर्म की पोश झीन कर रहो है क्यों रहे ओम वाले टी-शिट क्यों पहन रखिया है ओम का मतलब जनता है अकेला मर्द सब्सक्राइब को देखने की जगा अकेले मर्द को देखना चाहती है इतने सालों से आप उनसे दूर रही है आपको उनको देखने का मन नहीं करता होगा लेकिन संगश करने वाले व्यक्ति को अपना लक्ष पूरा करना हो तो उसमें रिष्टेन आक्तों को कभी नहीं करने के लिए सीबियाई वालों के पस की बात नहीं उसके बारे में मुझे इंटेलिजेंस की रिपोर्ट चाहिए हम अलो मेरे हैंसम तू है क्या है जानू मेरी चड़ती हुई जवानी तुमसे कुशन पूछना चाहती है वो क्या है कितनी देर तक एक्सेसाइज कर सकते हो जब तक शरीर में जान रहेगी मुझे भी एक्सेसाइज करना सिखाओ ना तुम अपने बाप से पूछकर किसी से शा शादी इस शरीर को सिफ तुम ही चुओगे किसी और ने चुआ तो मिटी का तेल डालकर उसे जला दूंगी पासफूड राचा हम शादी कब करेंगे अभी मैं शादी करने की पोजिशन में नहीं हूं जानू अभी तुमारी हालत और भी खराब हो सकती है एक बार मेरी पोजिशन के बारे में सोचो ना फासफूड उसको क्या हुआ जवानी कंट्रोल कंट्रोल नहीं हो रही है तुम बहुत बेगड़ गई हो चुप तुम शादी नहीं करोगे तो मैं आत्मात्य कर लूंगी एक मिनिट फास्ट लाइन में बहुत देर से भावानी वेट कर रही है हाँ भावानी भावानी निशा तुम दोनों मुझे प्यार करती हो इसलिए मैंने एक फैसला कर लिया है तुम दोनों से शादी कर लेता हूं हाँ तुम लोग डीपली डिसकस करके सोच के मुझे फोन करना अब फोन नहीं करेंगी क्या चैल चलिया है राचा ओ मेरे हैंसम तुमने जैसे बोला था हम दोनों ने टीपली डिसकस कर लिया है क्या डिसकस किया है टायर दोने पर भी बाइक एक ही होती है चुले दो होते हैं पर सिलेंडर एक ही होता है हम दोनों अलग है हमारे पती तो सिर्फ तुम ही हो सोचा था भवानी निशा से चुटकारा मिलेगा पर यहां उल्टा दोनों मेरे साथ चिपक गई अरे मेरा पीछा छोड़ो कि अ कि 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 तदिना है तदिना है तदिना है कि लेले लेले इसाड़ी लेती जा इक राके पहनब तो बंचा एपको कम सिना सीना तो केला ते नहीं आवत बिल्कुल भी का अंग दिखावे से का हाँचल होला तो है नाज नीना थोड़ी तो सर्म करा थोड़ा तो पदल ठका एक कारे तुहे साड़ी रख और इसके पगड़ी बना मस्ते करला थोड़ी बरना बे करबा तो हर जीदा उसने का हमबर जलवा तो भी देख जरा तो के खबता बसने चाही आखों से मस्ते बिला तिल मातों पा कुछ और होटों पर पा कुछ और तो के लाज नहीं आवत बिल्कुल भी का मस्ते करले थोड़ी बरना बे करबा तो हर जीदा इजरा पहना साड़ी पहना सरात आपन तंदकाव इजरा पहना साड़ी पहना सरात आपन तंदकाव इजरा पहना साड़ी पहना सरात आपन तंदकाव हर घर में बातो दरवाजे गड़ियों में भी तो हे सुया दो भी ना रे यूँ अकिला करल दोनु सच मिला दो फल्बा एख शाक पे अर दो परतन पानी से भरे दोना ही तक एक देखत और मजा भी एक तेवत एक सक्य में तो है डिटेल दोनु है लेली माच अप ए तेरे साथ दोनु है पहना हो, नहीं नहीं कारिया जो एक साथ दो चलावे, होगा ओकर एक्सिडेंट मिन्तो मेरे, बचाला हो, वो के लाज नहीं आवत बिल्कुल भी का, मस्ते करना धोड़ी बरनाबे करबा तो हचीना अंस ये लड़के टच करतो, ठाम खोटे मत करतो, हर अंग भड़के दन चलता, सारी लड़ो दो हटटो, सारी लड़ो दो हटटो सोन बार के साथे रहबा, आंगल के हम अस्ते करबा हिबा, दो हर्चा जिनी, पहला दो दिन, होगा ओकर तीसरा दिन पुत्त वर्पू, प्यारा आलम, कुरुवार के होवे संगम, ठीक है, शुक्रवार के होयब छुटी, वीकर्ण कीनो, संदे रहबाम हमकेत कभी वीन तंग करियो, चुने के वे प्यार के रंग भरियो पहना, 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 साड़ी पहना, साड़ी पहना पता बन जाईं, तू ता कमसे न सीना थोड़ी तो सर्म करा, थोड़ा तो बदन ठका, साड़ी तू रख पकड़े बना, मस्ते एके तमे गुर्बातो हजेरा, दिल मता पा कुछ और, भूटों पर पा कुछ और कि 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 मेरी पार्टी के सभी सदस्यों फिर से हमारी सरकार बणना तय है तालिया अभी जिस पार्टी की सरकार है उस पार्टी में इस तरी सुरक्षित नहीं है न्याय का पहला नहीं हो रहा है च्यारा प्रस चे Bai ले पशन किया इन Ст्statुक प्रति दिन तरफ नहीं तुम्हारी तरफ किसकी तरफ है अकेले मर्द की तरफ उसने अपनी अलग पार्टी बना ली न तो तेरी पार्टी मेरी पार्टी छटके में गायब हो जाएगी समझ लेना वो कैसे अगर उसके अच्छे कर्मों को जंता ने देख लिया करते हुए तो वाइरस की तरफ फैल जाए अरे जब मैं इस भोली जनता को अच्छा समय आने दूगा तब ना क्या करेगा मैं जो बोल रहा हूँ वो करो है अग्टिक ठीक से करना विला कर रख दूगा है हमारे प्राणों के रख्छा करने वाले अके लिए मर्द को तुम हैरेश करने की कोशिश कर रहे हूँ उनके उपर से सारे केस्टों होगे नहीं तो मैं तुम्हारे आपिक तसम याद फंट्या कर लूँगा आज मैं परिवार वालों को पांच लाग रुपए देने की घोशना करता हूँ यह तो किये कराय पर पानी फिर देगा है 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 से भी आफिस के सामने अकेले मर्द को बचाने के लिए आत्मत्या करने वाले गडेश के परिवार को मंद्रिपता अप्राणा ने पांच लाग रुपए देने की कोशना की अज तक मैं अपने परिवार के लिए कुछ नहीं कर पाया अकेले मर्द को बचाने के लिए आत्मत करना भी सही है लेकिन कानून के नजर में कितना सही है उनके आकर बोलने पर हमें मालूप बढ़ जाएगा कि तुम्हारे पास दाकत है पावर है फिर मेरे लिए ये सब नाटक क्यों मेरी जान लेने के लिए मेरी वीकनेस को फकड़ कर मुझे बाहर लाने के लिए इतनüş किरी हुए हालकत कर रहे हो तुम तुम जान की परवा नहीं पर मैं किसी की जान नहीं बांव Wyatt पक्ष्ख इप्र परो के सवालों का जवाब देने के लिए अपनी सफाई इटे की डिगान के लिए कि liquidity स्ट यह टीया कि शारदा बूलिए जी युद्ध के लिए जा रहा हूं गुरु जी आज तक आपने पत्ती-पत्नी की तरह साथ रहने का सुख नहीं पाया देश के लिए आप दोनों ने अपने जिंदी की न्योचावर कर दी और कितने अपनों को खोया है आज ये संगर्ष करने का मुझे दी कीजी सीनियर चांत रहो बेटा ये युद्ध तुम नहीं कर सकते सिर्फ आप ही कर सकते मैं जल्दी लॉटूंगा शारदा बंदेव मात रम बंदेव मात रम रगुपति रागव राजा राम उर्फ अकेला मर्द आप जो कुछी बुलना चाहते हैं बिना डरे बुलिए आइडियर जूरी मेंबर्स डर कर करना करके डरना ये सब इस अकेले मर्द के चरित्र में नहीं हैं यहां खड़ी इस भारी भीड को देख रहे हैं इस चंता को पैसों का लालज देकर ट्रक में भरकर नहीं लाया हूं मैं उस समय युद्ध कैदी बनकर ब्रिट्रिस सरकार के साथ गया था यही पता है आपको सच यह है कि हमें गुपत जगए छिपा कर पचास साल तक हमारे साथ अत्याचार होता रहा आप बस इतना समझ लीजिए उन्होंने हमारी जल समाधी बना दी थी चाइनीज मार्शल आर्ट में सीखी हुई वायू बंधन विद्या के दुवारा मैं वहाँ से बाहर निकल पाया मुझे अपना स्वतंत्र भारत देश देखना था उस विल पौवर से देश में कदम रखा इस देश की ऐसी परिस्थिती देखका राश्यर हुआ भूमी से प पूरी होने पर अब किसी की भी जान नहीं जाती है हमारे समय में एक जान जाती थी तो घंटों तक उसका दुख मनाया करते थे लेकिन अब मौत की खबर पेपर में पढ़कर उसे दरकनार करके पेपर में फैस्टिवल आफर ढूनते रहते हैं मौत की खबर हमारे लिए बो नौ महिने में बाहर आने के बाद उसके जान को बहर हमी से एक छण में मार देते हैं यही मेरे मन के अंदर की बात है यह और अनर इसलिए एक भूखे बच्चे को उसकी मा जानवर का नाम देकर सुला देती है अकेले मर्द नाम के जानवर को दिखा कर बेवजय किसी की जान हाँ मैंने गलत किया है उस समय जानाम लेकर और उससे भी ब्याड़ी गलती यह है कि मैं अभी तक जीवित हूँ मैं सीधे यहां पर आकर मैंने ही ये किया है बिना डरे हुए मीडिया के सामने बोलना आज का ये फैशन हो गया है रिस्पेक्टेबल जूरी मेंबर्स इस अकेले मर्द को तुरंट फासी की सजा सुनाएए मुझे फासी दिलाने की सोच रहे हो जूरी के पास सारे सबूत है नहीं किया इसके मेरे पास बहुत से सबूत है तिर दिखाईए कि मैंने सब की जान ली है जिन भारतियों के लिए मैंने संगर्श किया है उन्हीं भारतियों की जान लेलू इतना नीच नहीं हूं मैं साहब इस महान इंसान को देखने के बाद ही समास सिवा के नाम पर धोखा देना गलत बात है यह मैं जान चुका हूं इतनी उमर में रिटार्मेंट ना लेकर सिस्टम के अगये से लड़ने वाले इन महान इंसान को देखकर इनके साथ नहीं इंसानों की जान को घास फूस सम से मारकर पैसा ले लेंगे आप तो एक्तम पकी रिपोर्ट की तरह तैयार करें सर नहीं तो इतने बड़े हस्पितल का एंपड़ी कैसे बनता उसी को हम एक दिन में तेर सोबार तेलिकास कर देंगे यू सब इससे देखेंगे इससे मारी ट्यार्पी कहां तक जाएगी अरे वह बच्चे तो ते रही है ना मार दे उन्हें उस मरने वाले के परिवार वालों को मैं पांच लाख रूपए देने की घोशना करता हूं मामूली आदमी नहीं है अरे यह बंदर की आउलाद कौन है वह हमारे आदमी तहत तेरे की और रहा हम की बंदर deedे की वह हमाह्ज परिवार थो हमारे, रहा है बंदर के नहीं हिस हिस कि पर जाख़ ही है त rivers येलाँ गुर्ण की किए्चे प्रेशी देपे हुआे हुआं, प्रेल के अगुर्ण के ए समया जो हुआं, प्रेशी गाहुआ हुआ जो हुआ जो हुआ! जिलहें जाे! तो छ़ हो तो जाँ कर दो में अेलान को दो में अेड़ार कर दो आफ प्राइ़ जारा जारा एंग। हुँआएपनी पारे गने जल भुँआएएप उलु मुईएपनी जल बुएएब तुएपनी से देहीं पुएपनी जल फले हुँआएखनी जलु मुईएपनी जलु थाहा जल देहीं है? हाँ! छोई किन आहिसं तोई कीजड़ा ओ सकते इल्म आहिसGod जगा ऊतवर ॉण है यह ले आहिस उरा है है यहाँ प्र स्पी यहाँ प्रूज को पेप प्रूज साल खौज पूए इस लोज़ खुश हुआ!